ये दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। हाल की जो बड़ी खबर है दोस्तों ये है कि भारत 2028 से 29 के बीच में अपना खुद का जो एयर डिफेंस सिस्टम है, स्वदेशी एयर डिफेंस सिस्टम है दोस्तों, उसको बना लेगा। ये खबर आई है, बड़ी खबर। आपको पता होगा कि आज तक वैसे हमारे पास बहुत सारे एयर डिफेंस सिस्टम है, लेकिन वो कम रेंज के हैं दोस्तों। तो भारत आज तक जैसे रसिया से खरीदता है एयर डिफेंस सिस्टम, जो लॉन्ग रेंज के एयर डिफेंस सिस्टम है, लेकिन अब भारत ने मन बना लिया है कि वो अपना खुद का जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो बनाएगा। और आपको ये बता दूं कि जो इसराइल और फिलिस्तीन का जो वॉर चल रहा है दोस्तों, हमास ने आपको पता होगा कि हजारों रॉकेट, चार से पांच हजार रॉकेट दोस्तों इसराइल पर दाग दिए थे, जिसके बाद वॉर शुरू हो गई। और उसके बाद जो इसराइल है, इसराइल लगातार हमास पर हमले कर रहा है, गाजा पट्टी पर हमले कर रहा है। और इसराइल पर जब ये हजारों हमले हुए, हजारों रॉकेट्स के हमले हुए मिसाइलों के, तो सबसे ज्यादा जो मदद की दोस्तों वो आयरन डोम सिस्टम ने मदद की। इसराइल का जो आयरन डोम है दोस्तों, उसने मदद की इन मिसाइलों को नष्ट करने में। लेकिन वहीं कुछ लोगों का कहना है दोस्तों, जो इसराइल का आयरन डोम है वो फेल साबित हुआ। लेकिन बात करते हैं क्या इसराइल का आयरन डोम फेल साबित हुआ। आपको पता होगा कि एक तरफ जो हमास है, हमास ने लगातार इसराइल पर मिसाइल दाग दिए। उसके बाद जो इसराइल का आयरन डोम है, इसराइल का आयरन डोम जितने भी मिसाइल थे, मतलब सभी मिसाइलों को तो नहीं कर पाया नष्ट, लेकिन बहुत से मिसाइलों को हवा में ही नष्ट कर दिया जो इसराइल का आयरन डोम है। जस्ट कल्पना कीजिए दोस्तों कि अगर मान लीजिए ये आयरन डोम नहीं होता तो जितने भी मिसाइल है, चार से पांच हजार जो मिसाइल अगर गिरते इसराइल में लगातार, तो कितने बेगुनाह लोगों की, कितने लोगों की जानें चली जाती। तो एक तरह से अगर देखा जाए तो जो आयरन डोम है वो बहुत ज्यादा उसने हेल्प की है, लोगों की जान बचाई है। कई हजार लोग, कई लाखों लोगों की जान बच गई सिर्फ आयरन डोम के कारण। हालांकि आयरन डोम इतने बड़े पैमाने पर, मतलब चार से पांच हजार जो मिसाइल दाग दिए थे, इतना नहीं सह पाया, लेकिन दोस्तों आयरन डोम ने बहुत से मिसाइलों को नष्ट किया, जिस कारण से कई लोगों की जानें बच गई। तो ऐसे ही इसको देखते हुए भारत भी चाह रहा है कि उसके पास भी अपना खुद का एयर डिफेंस सिस्टम हो और लॉन्ग रेंज का हो। मैंने आपको जैसे पहले बताया कि हमारे पास है तो हंड्रेड किलोमीटर के अंडर जो है, मतलब ज्यादातर जो हंड्रेड, हंड्रेड किलोमीटर के अंडर जो भी मिसाइल आएंगे हमारे देश में, उसको भारत के जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो खत्म कर सकता है। लेकिन हमें चाहिए लॉन्ग रेंज की, जिस प्रकार से इसराइल के पास है। तो इसके लिए भारत सरकार ने कदम उठाए हैं। और भी आपको बहुत सारी जानकारी देने वाला इस वीडियो में। उससे पहले एक क्वेश्चन है कि कौन से देश है दोस्तों जिसने होस्ट किया था एर्थ जो ब्रिक्स इंटरनेशनल कंपटीशन कॉन्फ्रेंस है 2023 का। ये सारे आपको देश दिख रहे होंगे, Brazil, India, China, South Africa. इनमें से आपको सही ऑप्शन बताना है अभी कमेंट करके, मैं लास्ट में आपको सही आंसर बताऊंगा। तो चलिए बात करते हैं एयर डिफेंस सिस्टम के बारे में। जैसा आपको पता होगा भारत के दोनों तरफ, एक तरफ पाकिस्तान, एक तरफ चाइना, ये दोनों दुश्मन देश बैठे हुए हैं। चाइना का तो आपको पता ही है, चाइना ने अपने बॉर्डर पर बहुत से मिसाइल तैनात कर रखे हैं भारत की तरफ, भारत पर कभी भी हमला कर सकता है। और आपको पता ही है पाकिस्तान में भी जिस प्रकार से हमास है, तो पाकिस्तान में भी कई जिहादी संगठन है, उनका कब मूड चेंज हो जाए दोस्तों, कब कुछ भी कहा नहीं जा सकता, वो कभी भी भारत के ऊपर हमला कर सकते हैं। इस सबको देखते हुए भारत को, वैसे कई लोगों का ये भी मानना है कि भारत की ज्यादातर दोस्ती अच्छी है, मतलब सभी देशों के साथ ज्यादातर भारत की जो दोस्ती है वो बनी रहती है। लेकिन दोस्तों कहा नहीं जा सकता जिहादी लोगों का और चाइना का तो आपको पता ही है कि चाइना भारत से कितना नफरत करता है। इस कारण से भारत ने एक कदम उठाया है और जो चाइना के जो यहाँ पर अब मैंने जैसे बताया आपको कई मिसाइलें तैनात कर रखी हैं, तो भारत का अगर खुद का एयर डिफेंस सिस्टम होगा, लॉन्ग रेंज का एयर डिफेंस सिस्टम होगा, तो जितने भी चाइना के मिसाइल या फिर पाकिस्तान या मतलब हमारे हमारी तरफ जो भी मिसाइल आ रहे होंगे हमारे देश की तरफ, तो लॉन्ग रेंज से मतलब 300 किलोमीटर से ज्यादा दोस्तों, 300 किलोमीटर से ज्यादा का रेंज होगा जो हमारा भारत का एयर डिफेंस खुद का बनने वाला है, उसका 300 किलोमीटर से ज्यादा रेंज होगा। और 300 किलोमीटर के अंदर जो भी एयरक्राफ्ट आएगा, मिसाइल आएगा, उसको हमारा जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो नष्ट कर पाएगा। तो अगर ये एयर डिफेंस सिस्टम बन जाता है तो भारत को काफी सुरक्षा प्रदान होगा। अगर बात करें भारत के पास कौन कौन से एयर डिफेंस सिस्टम है, तो वैसे आपको बता दूं भारत के पास कई प्रकार के एयर डिफेंस सिस्टम है, जैसे Prithvi air defence system, S one twenty five Pikora air defence system, Akash air defence system, Spider air defence system. तो हमारे पास दोस्तों बहुत प्रकार के एयर डिफेंस सिस्टम है जो हवा में ही दुश्मन की मिसाइलें खत्म कर सकते हैं। लेकिन मैंने आपको बताया ना कि 100 किलोमीटर के अंडर ही, मतलब 100 किलोमीटर के अंदर जो भी मिसाइल एयरक्राफ्ट जो भी आएंगे उसको ही भारत सिर्फ नष्ट कर पाएगा। लेकिन हमें चाहिए और लॉन्ग रेंज की, ताकि हम और दूरी से ही दुश्मन की मिसाइल को तबाह कर सके, उसे पूरी तरह से खत्म कर सके, उसका विनाश कर सके। इस कारण से भारत अब काम कर रहा है। इस इंडियन आयरन डोम को जिसने बनाने की ठानी है दोस्तों वो है डीआरडीओ। आपको पता है डीआरडीओ हमारे भारत की सुरक्षा में कई बड़े बदलाव ला चुका है। भारत को बहुत सुरक्षित बनाने में डीआरडीओ ही लगा हुआ है। 2028 से 29 तक हमारे पास खुद का एयर डिफेंस सिस्टम होगा। दोस्तों इसे L R S A M बोला जा रहा है। अब इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? इसका मतलब होता है long range surface to air missile. Long range surface to air missile इसका मतलब होता है, मतलब हम लोग लॉन्ग रेंज के जितने भी मिसाइल होंगे उसको तबाह कर पाएंगे, उसको खत्म कर पाएंगे। और ये जो मिसाइल लॉन्ग रेंज है ये 2028 से 29 तक बन जाएगा। और भी आपको बता दूं दोस्तों, ये जो प्रोजेक्ट है इसका नाम है कुशा प्रोजेक्ट, इसके तहत ही डीआरडीओ डेवलप कर रहा है। और अगर बात करें कि कितना पैसा कितना पैसा सरकार की तरफ से इस प्रोजेक्ट को लगाया गया है, तो आपको बता दूं जो इस पे पैसा लगाया गया है तो आपको बता दूं इक्कीस हजार सात सौ करोड़ जो सरकार है इसको फंड कर रही है इस प्रोजेक्ट के लिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट में, तो मैंने आपको बताया था ना 300 किलोमीटर से ज्यादा यानी 350 किलोमीटर तक इसका रेंज होगा और ये हवा में ही जितने भी दुश्मन के मिसाइल हैं उनको तबाह कर देगा, तहस नहस कर देगा। और दोस्तों आप देख सकते हैं कि द टाइम्स ऑफ इंडिया ने भी छाप रखा है देसी आयरन डोम बाई 2018 टू 2019, मतलब 2028 से 29 में हमारा आयरन डोम बन जाएगा। वैसे आपको बता दूं कि रसिया से हम लगातार जो मिसाइल हैं, जितने भी हथियार है लगातार खरीदते आ रहे हैं, उसी प्रकार से हम रसिया से एस फोर हंड्रेड खरीदते आए दोस्तों। आपको पता होगा रसिया का जो एस फोर हंड्रेड है दोस्तों, ये काफी मददगार है भारत की सुरक्षा में और इससे हम जो भी दुश्मन का मिसाइल आ रहा है दूरी से हम उसको नष्ट कर पाएंगे। अब बात करते हैं दोस्तों आंसर की कि क्या आंसर है जो एर्थ ब्रिक्स इंटरनेशनल कंपटीशन कॉन्फ्रेंस है इसको किसने होस्ट किया था। तो इसका आंसर है दोस्तों इंडिया। इंडिया ने ही इसको एर्थ ब्रिक्स जो इंटरनेशनल कंपटीशन कॉन्फ्रेंस है इसको होस्ट किया था। फिलहाल वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।